दोस्तों देख सकते हो आप कितना ही प्यारा सा जो हाइब्रिड हिबिस्कस मेरा खिला हुआ है और इसका जो फ्लावर्स होता है बहुत ही बिग साइज़ का होता है दोस्तों। ये बिग साइज़ कैसे आता है फ्लावर्स, ये मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें आप कौन सा फर्टिलाइज़र डालें या कौन सी कंपोस्ट इसके अंदर डालें जिससे कि आपको इतना अच्छा रिज़ल्ट मिले। तो मैंने इसमें दोस्तों ऐसा मतलब इतना कुछ नहीं डाला है क्योंकि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैंने इसमें चाय पत्ती को किस तरह से इसके अंदर डाला था। मैं हमेशा इसके अंदर दोस्तों चाय चाय की पत्ती हो और फिर जो गोबर के उपले होते दोस्तों उसी को ही इसके अंदर डालती हूँ, जिससे मुझे कि इतना अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। आप देख सकते हैं जो मेरा ये प्लांट है वो कितना हेल्दी है और दो प्लांट है ये और यहाँ पे अभी छोटी सी कली बनी हुई है और ये कब कितनी बड़ी हो जाए पता भी नहीं चलेगा दोस्तों। आपको देखो कितनी इसमें बर्ड्स बनी हुई है और इसमें दोस्तों आप समय समय पर क्या करें, गुड़ाई करें। और दोस्तों मैंने इसमें एक और चीज़ डाली थी, जब मैंने इसको रिपोर्ट किया था उस टाइम मैंने इसके अंदर जो हमारे जो किचन वेस्ट होता है वो इसके अंदर डाला था। आप मेरी वीडियो चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि मैंने इसके अंदर जो किचन वेस्ट था वो डाला था, उसके छिलके डाले थे और उसी की वजह से यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पोटैटो के जो छिलके थे और वो उसके जो मतलब ये देखो तो कितने अच्छे से ग्रो हो गए। दूसरी बार भी मैंने रिमूव कर दिया, वही मुझे लग रहा है कि सारी एनर्जी यही ले रहे हैं नीचे नीचे से। और नीचे से देखो इसमें कितनी सारी ब्रांचेस आने वाली है यहाँ यहाँ यहाँ। तो आप लोग भी अपने जो अगर इस तरह से जो बहुत ही बिग साइज़ का जो फ्लावर्स लेना चाहते हैं तो इस तरह से ज़रूर करें। चाय पत्ती हमारे पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल फर्टिलाइज़र कह सकते हैं आप, कंपोस्ट कह सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। और इसी के साथ जो हमारे गोबर के जो उपले होते हैं वो तो मतलब बहुत ही बेस्ट होते हैं, क्योंकि उससे हमारे जो पौधा होता है उसको भरपूर मात्रा में पोषक तत्व मिलते हैं। और आप ये ज़रूर करें इस तरह से और ये अपने पौधे में ज़रूर दें आप। और इसको दोस्तों इस टाइम जो विंटर का होता है ये जो हाइब्रिड हिबिस्कस, तो आप इस टाइम क्या करें, इसको बिल्कुल सनलाइट पे रखें, आपका पौधा बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा हाथ भी छोटा पड़ रहा है, इतना बड़ा फ्लावर्स है, इतना बड़ा बिग साइज़ में देख सकते हो आप कितना ही ज़्यादा येलो कलर का खूबसूरत लग रहा है ये। तो ये बस यही राज है इसका, और कोई राज नहीं है कि इसका इतना बड़ा बिग साइज़ का फ्लावर्स कैसे आता है। बस मैं इसमें यही डालती हूँ दोस्तों। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हो तो आप लोग भी करें और इसका रिज़ल्ट देखें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपका जो हाइब्रिड हिबिस्कस है उसका रिज़ल्ट आपको कैसा मिला। मुझे तो ऐसे ही रिज़ल्ट मिलता है, मैं इसमें डीएपी तो बिल्कुल भी नहीं डालती हूँ। तो आप लोग भी करें इस बात को। बस मुझे यही दिखाना था आप लोगों को और बस कुछ नहीं दिखाना था। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching, take care friends, have a nice day.